नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं।
आज हम बनाएँगे बहुत ही स्वादिष्ट ये रेसिपी, आपको बहुत पसंद आएगी। चलिए यहाँ पे मैंने पैन को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। तो यहाँ पे मैंने चार पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल गर्म होने के लिए चढ़ा दिया। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा इस तरीके से धुआंधार, तो हम फ्लेम को लो कर देंगे। और यहाँ पे मैंने आलूओं को कट कर लिया है इसी तरीके से, जैसे हम लोग नॉर्मल सब्जी बनाते हैं ना, बस उस तरीके से ही हमने इनको कट किया है। और तेल में हम डायरेक्टली इन्हें डाल देंगे। बस रखिएगा कि हमें जो है इन्हें धो करके अच्छे से पोंछ लेना है, या फिर जब धो करके काट लें उसके बाद पाँच दस मिनट इन्हें रख दीजिएगा। पानी जब सूख जाएगा तभी हमें इनमें डालना है। अगर तेल में जो है पानी के छींटे जाएँगे ना तो सीधे तेल आपके ऊपर ही आएगा। तो चलिए फटाफट से हमें क्या करना है, इन आलूओं को बढ़िया से अलटते पलटते हुए बढ़िया जो है क्रिस्पी कोटिंग आने तक इन्हें जो है फ्राई कर लेना है। इस तरीके से सब्जी का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और खाने में भी ये सब्जी आपको बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो चलिए बस एक दो मिनट के लिए हम इसे चला लेंगे और इसी तरीके से फ्लेम को हाई टू मीडियम रख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर हाई फ्लेम पे आप इस तरीके से कर रहे हैं ना तो आप क्या कीजिएगा, कंटिन्यूसली इसे चलाते रहिएगा। अगर लो टू मीडियम फ्लेम पे जो है आप इन्हें फ्राई करेंगे ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप और भी काम निपटा सकते हैं जब तक हमारे आलू बढ़िया से पक रहे हैं। इन्हें पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच से छः मिनट में ही आलू हमारे अच्छे से पक जाते हैं। तो आलू लगभग हमारे पक गए हैं। आलू बहुत जल्दी तेल में पक जाते हैं फ्रेंड्स। चलिए थोड़ी सी बीच में मैंने जगह बना ली है और इसमें हम डाल देंगे अपनी शिमला मिर्च। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने तीन शिमला मिर्च ले ली हैं, इनको हमने बीजे को निकाल दिया है इनके और हमने इन्हें चौड़ा चौड़ा काट लिया है, क्योंकि इस तरीके से जब हम काटते हैं ना तो देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। और शिमला मिर्च की आलू की सब्ज़ी बना रहे हैं तो ये काफ़ी बढ़िया जो है देखने में भी लगेगी। तो इस तरीके से ज़रूर काटिएगा। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे लगभग आधे प्याज की मैंने इस तरीके से पेटल्स निकाल ली हैं। चलिए फटाफट से पेटल्स और शिमला मिर्च को बीच में हम इस तरीके से डाल देंगे ताकि ये बढ़िया से जल्दी से ये भी गोल्डन एंड ब्राउन हो जाए। फ्रेंड्स बार बार हम क्या करते, पहले आलू फ्राई करते, शिमला मिर्च फ्राई करते तो काफ़ी टाइम बर्बाद हो जाता। चलिए अब हम इन्हें मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स शिमला मिर्च पकाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और ज़्यादा हमें इन्हें ब्राउन वगैरह बिल्कुल भी नहीं करना है। बस आलू हमारे अच्छे से पक जाने चाहिए और शिमला मिर्च को हम हल्का सा ही सौते करेंगे, इसका क्रंच बरकरार रहे, बस इस बात का ध्यान रखिएगा।
अगर हाई फ्लेम पे आप शिमला मिर्च को बहुत ज़्यादा लाल कर लेंगे ना तो वो एकदम से सिकुड़ जाएगी। तो सिकुड़ी नहीं होनी चाहिए, हरी हरी हमारी शिमला मिर्च बरकरार रहनी चाहिए, तभी आपको आएगा बढ़िया टेस्ट। तो चलिए अलटते पलटते हमने सभी चीज़ों को बढ़िया से फ्राई कर लिया है। अब हम गैस को कर देंगे बंद और सारी सब्जियों को हम निकाल लेंगे। तो बस करछी से इस तरीके से दबाते हुए निकाल लीजिएगा ताकि जो भी तेल वगैरह हो ना वो वापस से कढ़ाई में यानी कि पैन में चला जाए। तो चलिए इस तरीके से हम है सारी सब्जियों को निकाल लेना है और फटाफट से चलते हैं अपनी नेक्स्ट प्रिपरेशन के लिए। उससे पहले मैं आपको जो है दिखा देती हूँ कि सब्जियाँ हमारी कितनी बढ़िया हमने पका करके तैयार भी कर ली हैं और क्रंच भी इनका बरकरार है। तो फ्रेंड्स, बस शिमला मिर्च और प्याज के पेटल्स को हमें दो से तीन मिनट के लिए ही फ्राई कर लेना होता है। आलू पकने में सात से आठ मिनट लग सकती हैं। वो आपके आलूओं पर निर्भर करता है कितनी क्वांटिटी में आप आलू ले रहे हैं। चलिए फटाफट से हम यहाँ पे मसाला तैयार कर लेते हैं। बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएँगे, लेकिन टेस्ट आपको बहुत ही बेहतरीन आएगा। चलिए फटाफट से सात आठ लहसुन की कलियाँ ले लेंगे और दो प्याज मैंने इस तरीके से कट कर लिए हैं। फटाफट से हम क्या करेंगे, इन सभी का पेस्ट बना लेंगे। फ्रेंड्स, आज मेरे पास अदरक नहीं थी, अगर अदरक हो तो आप ज़रूर डाल दीजिएगा, उससे भी टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। चलिए फटाफट से हमने क्या किया है, पैन चढ़ा दिया है। तेल मैंने बिल्कुल भी बढ़ाया नहीं है, वही बचा हुआ तेल था। उसी में थोड़ा सा राई डाल देंगे, थोड़ा सा जीरा, थोड़े से काली मिर्च डालेंगे। काली मिर्च का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। और साथ ही में हम एक मोटी इलायची डाल देंगे, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। एक बार आप इस तरीके से बना करके तो देखिए, आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो फ्लेम को बिल्कुल लो रखा है मैंने और लो फ्लेम पे इन सभी मसालों को हम सौते करेंगे। हाई फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करना है। और इलायची जब फूलेगी ना, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा तेल में आएगा। चलिए अब यहाँ पे जो हमने लहसुन और प्याज का पेस्ट बना करके रखा था ना, इसको भी हम इस स्टेज पे ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को हम कंटिन्यूसली चलाते हुए बढ़िया से भूनेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पास अदरक हो तो आप इस स्टेज पे ग्रेट करके भी डाल सकते हैं या फिर जब हमने पेस्ट बनाया था तब भी डाल दीजिएगा। तो मेरे पास आज थी नहीं, जब फ्रिज खोला तो अदरक ख़त्म हो गई थी और मतलब मैं फ़्लैट में रहती हूँ ना तो मुझे मिली भी नहीं थी। तो चलिए हम आज ऐसे ही काम चला लेंगे, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप ज़रूर डालिएगा। तो चलिए इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए बढ़िया से भून लेंगे जब तक कि हमारा प्याज बिल्कुल हाफ़ क्वांटिटी में ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं इसे हमने बढ़िया से भून लिया था और सारा का सारा तेल सूख सा गया है, लेकिन हमें इसमें तेल वगैरह बिल्कुल भी नहीं डालना है। चलिए अब हम क्या करेंगे, दो टमाटर का मैंने इस तरीके से पेस्ट बना लिया था।
और साथ में एक दो हरी मिर्च को भी पीस लिया था। तो चलिए अब यहाँ पे हम टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर देंगे और एक बार चला लेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें मसाले ऐड कर देंगे। तो चलिए फटाफट से मसाले डाल देते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच भर के नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि हल्दी पाउडर ज़्यादा डाल देंगे ना तो कलर थोड़ा सा पीला हो जाएगा, वो नहीं चाहिए। एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच से भी कम रेड चिली पाउडर। चलिए फटाफट से धनिया पाउडर डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच। काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। कश्मीरी लाल मिर्च फ्रेंड ज़्यादा तीखी नहीं होती है, सिर्फ कलर के लिए डाल रही हूँ। और साथ में कस्तूरी मेथी डाल देंगे, इसी से आएगा बिल्कुल शादियों पार्टियों वाला जो है टेस्ट, इसी से ही आता है। चलिए जिस कटोरी में टमाटर का पेस्ट बनाया था थोड़ा सा पानी डाल करके इसको हम बढ़िया से कटोरी भी क्लीन हो जाएगी और पानी भी हम इसमें डाल देंगे। चलिए हमने इसमें पानी डाल दिया है और अब हम इसे चला लेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे पानी डालने से फ़ायदा ये होगा, जो भी हमने मसाले इसमें ऐड किए ना वो पानी में अच्छे से फूल जाएंगे। पानी जब डाल देते हैं ना तो मसाले अच्छे से फूलते हैं और बढ़िया से पकते हैं। चलिए अब हम क्या करेंगे, इसे कवर कर देंगे और कवर करके जब तक इसमें से तेल ना छूट जाए तब तक हम पका लेंगे। तो लीजिए भाई, तेल किनारों से छूट गया है, आपको दिख रहा होगा और बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। तो मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुन गया है और तेल भी पैन ने छोड़ दिया है, यानी मसाले ने। तो पैन के किनारे आप देख सकते हैं तेल बढ़िया से जो है उठ रहा है, यानी कि हमारा मसाला बढ़िया से भुन रहा है। खुशबू तो इतनी लाजवाब आ रही है कि इस मसाले के साथ ही मैं तो कभी-कभी थोड़ा सा मसाला ले लेती हूँ और एक रोटी ज़रूर खा लेती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है मसाला। ऐसा करते हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, क्या आप भी कभी-कभी मसाला भूनते हो और बहुत जब अच्छी खुशबू आपको लगती है तो भाई इस तरीके से मसाला के साथ रोटी किस कौन-कौन खाता है मुझे कमेंट्स करके एक बार ज़रूर बताइएगा। चलिए भाई फ्राई की हुई सब्जियां इसमें ऐड कर देंगे और प्याज के जो पेटल्स हमने फ्राई किए हैं ना फ्रेंड्स, ये तो अमेजिंग लगते हैं। जो इनकी स्वीटनेस यानी मिठास आती है ना, बहुत ही गजब की लगती है। तो फ्रेंड्स हमने आलूओं को तो लगभग सेवेंटी टू एटी परसेंट पका लिया था और सभी मसालों के साथ मिक्स कर लिया है। एक टमाटर यहाँ पे ऊपर से मैं काट करके डाल दूँगी, इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और जो हमारा जो सब्जी है ना वो देखने में भी काफ़ी अच्छी लगेगी। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, चाहे तो डाल सकते हैं वरना स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने टमाटर दो ऑलरेडी पीस करके डाल दिए थे। तो चलिए अब यहाँ पे हम सभी चीज़ों को अच्छे से कर लेंगे मिक्स और फटाफट से मैं आपको आलू भी चेक करा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू बहुत अच्छे से हमारे पहले ही पके हुए हैं, तो ज़्यादा हमें इन्हें पकाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। चलिए फटाफट से हमने इसे कवर कर दिया था और दो से तीन मिनट के लिए बढ़िया से पका लिया था, ताकि थोड़ी बहुत भी कसर जो भी हो वो भी अच्छे से पूरी हो जाए। फ्रेंड्स इस स्टेज पे आप पानी दो तीन चम्मच डाल सकते हैं अगर आपको आपकी सब्ज़ी सूखी सूखी लग रही हो तो, लेकिन मेरी परफेक्ट थी, मैंने पानी वगैरह कुछ भी नहीं डाला है।
और बहुत अच्छी हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हुई है। फ्लेम को मैंने कर दिया है बंद। मैं आपको आलू चेक करा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हल्का सा ही प्रेस कर रहे हैं ना तो आलू बढ़िया से टूट रहा है, क्योंकि हमने दो बार आलू को पकाया है। पहले हमने फ्राई किया है, इसके बाद कवर करके पका लिया था। तो चलिए गैस को बंद कर दिया है और स्वादिष्ट सब्ज़ी बन करके बिल्कुल तैयार है। चलिए हरा धनिया डाल देते हैं। ये के बिना तो सारी सब्ज़ी अधूरी सी लगती ही है। फ्रेंड्स, मुझे हरा धनिया बहुत ही अच्छा लगता है, सूखी सब्ज़ी हो या फिर रसे वाली सब्ज़ी हो, आप ज़रूर डाला कीजिए। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट भी आता है, लुकिंग भी काफ़ी अच्छी आती है। तो चलिए भाई, हमारी आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी बन करके बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, टेस्ट तो इतना गजब का आता है ना कि आप बाहर रेस्टोरेंट में जा कर के मिक्स वेज खाना भूल जाएँगे। अगर आप एक बार इस तरीके से ये सब्ज़ी ट्राई करेंगे फ्रेंड्स, घर के ही सिंपल मसालों से हमने बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बना करके तैयार की है। तो फ्रेंड्स, आप इस सब्ज़ी को कब बना रहे हैं ये भी मुझे कमेंट्स करके बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आपको आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी कैसी लगती है ये भी ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, जिससे मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए फटाफट से कर लेते हैं सर्व। लीजिए हमारी रेस्टोरेंट स्टाइल ये आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी बन करके बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, आप इसे शादी पार्टियों में खाते होंगे ना तो आपको बहुत पसंद आती है। तो इस तरीके से आप भी अपने छोटे मोटे घर के फंक्शन में इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। बर्थडे पार्टी में भी बना सकते हैं या फिर छोटा मोटा कोई फंक्शन हो तब भी आप इस तरीके से इस सब्ज़ी को बना सकते हैं, क्योंकि एक सूखी सब्ज़ी हम लोग ज़रूर बनाते हैं तो ये सब्ज़ी बिल्कुल बेस्ट ऑप्शन होता है। छोले बनाइए या फिर पनीर बनाइए, साइड में इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो जाते जाते एक लाइक तो बनता ही है। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए
जय हिंद, जय भारत।